So, hey guys, welcome to study skills access, then guys, एक important information अभी निकल कर सामने आई है, अभी मैं हूँ Dr. Harsh वर्दन जी के official Twitter account पर, जो की Health and Family Welfare Minister है, उन्होंने अपने official Twitter account पर tweet करके ये जो information है, वो students के साथ share की है, information क्या है, चलिए देखते हैं, नीचे जाकर, तो ये उनका official Twitter account है, एक गंटे पहले उन्होंने officially लिए announce किया है, कि आपका NEET PG 2021 का जो exam है, जो की 18 अपरेल 2021 को होने वाला था, उसको further date के लिए postpone कर दिया गया है, due to COVID-19, आपने देखा कि COVID-19 के cases साल में 2-2 लाग तक आ रहे है, इसी के चलते जो NEET PG 2021 का exam जो है, वो उसको postpone कर दिया गया है, ये देखिए, नीचे भी 2-3 tweet इनके द्वारा किये गये है, ये जो tweet है, वो 48 मिनट पहले किया गया है, बोला गया है, NEET PG 2021 पोस्पोन, health and safety for our young doctors is paramount, next due to be decided after reviewing the situation later, यानि कि इनके द्वारा बोला गया है, कि फिलाल के लिए, जो आपका NEET PG 2021 का examination है, उसे पोस्पोन कर दिया गया है, further next date के लिए, और next date जो ह कोई भी next date नहीं रखी गयी है, जैसे ही कोई नहीं date निकाली जाती है, उसकी भी information आपको channel पर दे दी जाएगी, फिलाल information ये है, कि NEET PG 2021 के exams को फिलाल के लिए पोस्पोन कर दिया गया है, आगे की जो भी date रहेगी, वो officially इनके द्वारा announce कर दी जाएगी, फिलाल ये थी important details and videos आगे भी इस channel पर आप सभी को मिलने वाली है, बाकि मिलते हैं next video में, तब तक के लिए good luck and have a nice day.